नमस्कार, Uttar Pradesh live देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं श्वेता अरोड़ा मल्होत्रा। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। आपको बता दें कि Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में आज डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की बैठक हुई, जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह शामिल हुए और बैठक को संबोधित किया। यूपी डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में निवेश प्रोत्साहन बैठक में CM Yogi ने अपने संबोधन में कहा कि प्रदेश के डिफेंस एक्सपो में सत्तर देशों ने हिस्सा लिया। वहीं एक हज़ार से ज्यादा कंपनियों ने एक्सपो में भागीदारी सुनिश्चित की। प्रदेश के पहले इन्वेस्टर समिट के जरिए यूपी सरकार के साथ पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक के तेईस एम ओ you sign हुए हैं। तो इस तरह से यूपी के पहले डिफेंस इन्वेस्टर मीट को निवेश के लिए सबसे बड़ा माध्यम माना जा रहा है और इसे प्रदेश को डिफेंस हब बनाने की कोशिश के रूप में देखा जा सकता है।
बेहतर सुरक्षा का और सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म के माध्यम से देश का सबसे अच्छा निवेश मित्र पोर्टल हमारे पास प्रदेश के अंदर मौजूद है, जिसमें बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के हमारी सारी क्लियरेंस हमें उपलब्ध हो सकते हैं और मैं चाहूंगा कि उसका हमें लाभ लेना चाहिए। सुरक्षा का बेहतरीन वातावरण Uttar Pradesh में है और मैं चाहूंगा कि इस दिशा में आप लोग रुचि लेंगे तो हमें इस दिशा में प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर भारत में और रक्षा उत्पादन में न केवल आत्मनिर्भरता के लक्ष्य को बल्कि भारत रक्षा सेक्टर में यहाँ पर एक्सपोर्ट का एक हब भी बने, इस दिशा से उस लक्ष्य को प्राप्त करने में Uttar Pradesh एक बड़ी भूमिका का निर्वहन करने में सहयोगी बन सकता है। डिफेंस प्रोडक्शन पॉलिसी भारत सरकार भी अपनी जल्दी लागू कर दे तो इसमें और अच्छी मदद सभी लोगों को प्राप्त हो पाएगी।
इसलिए हमारी सरकार डिफेंस इंडस्ट्री से जुड़ी जरूरतों को पूरी करने के लिए पूरी तरह से कमिटेड है और यह दोनों डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स इसी कमिटमेंट के ही परिणाम है। जैसा कि मैंने अभी कहा कि हम अगर आपकी ताकत को समझते हैं तो आपकी जरूरतों को भी हम उतनी ही अच्छी तरह समझते हैं। अब जैसे एक बात जानकारी देना चाहता हूं कि जल्द ही हम एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम ला, ला रहे हैं, जिसमें डिफेंस इंडस्ट्रीज को कॉरिडोर में इन्वेस्ट करने के लिए इंसेंटिवाइज किए जाने का प्रोविजन है।
तो इस डिफेंस एक्सपो पर चर्चा करने के लिए लखनऊ से हमारे राजनीतिक संपादक संजीव कपासिया अपने कुछ खास गेस्ट के साथ जुड़े हुए हैं। ये सीधे रुख कर लेते हैं संपादक संजीव कपासिया जी का।
Uttar Pradesh और देश की सरकार Uttar Pradesh को रक्षा उत्पादों के लिहाज से प्रदेश को हब बनाना चाहती है और यही वजह है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज अपने मुख्यमंत्री आवास पर देश के रक्षा मंत्री और देश के रक्षा जो विशेषज्ञ हैं और तमाम जो रक्षा निवेशक और उद्यमी हैं उनके साथ मुलाकात की। उन्होंने साफ तौर पर रक्षा मंत्रालय और Uttar Pradesh सरकार के बीच संतुलन बनाकर उद्यमों को दी जाने वाली सुविधाओं और सहूलियतों पर सीएम से बात की और सीएम ने साफ तौर पर यह आश्वासन दिया कि Uttar Pradesh की सरकार Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री के लिए लगातार ये चीजें बड़ी आसान है और Uttar Pradesh में किसी भी प्रकार से उद्यमों को कोई परेशानी नहीं होने दी जाएगी। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की ओर से एस एन सिंह और समाजवादी पार्टी का पक्ष रखने के लिए मनोज यादव, वहीं कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए सृष्टि कश्यप और मेजर जनरल हर्ष कक्कड़ हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहला सवाल हर्ष जी से। हर्ष जी, देश की सेना तो मजबूत होगी ही, लेकिन Uttar Pradesh के लोगों को रोजगार मिलेगा। Uttar Pradesh के लिहाज से बात करें तो यदि उद्यम उत्तर Uttar Pradesh में आएंगे, रक्षा जो तमाम उपकरण है Uttar Pradesh में बनेंगे, तो कहीं ना कहीं Uttar Pradesh की पहचान होगी, देश की सेनाएं मजबूत होंगी और हम सब लोगों की मजबूती होगी। हर्ष जी।
बहुत कुछ चीजें हैं, जैसे डिफेंस कॉरिडोर जो खुलता है। पहली बात यह है कि यूपी सेंट्रल है इंडिया में। सेंट्रल होने के कारण जहां पर भी ट्रायल्स होने हैं आसान है। दूसरी बात, यहाँ पे काफी ट्रेनिंग सेंटर्स हैं और ट्रेनिंग सेंटर्स के साथ जब आप तालमेल करोगे या जब इंटरैक्शन होगा तो उससे आपको फायदा मिलेगा कि रिक्वायरमेंट्स क्या है, किस प्रकार चेंज हो सकती है। झांसी जैसी जगह के ऊपर फायरिंग रेंजेस है, तो जिस प्रकार अगर आपको लॉन्ग रेंज चाहिए तो आपको उधर फायदा है, झांसी या बबीना रेंजेस है। ज्यादा चाहिए फिर आपको महाजन की तरफ जाना पड़ेगा। अगला जो सेंट्रल कमांड है, बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव कमांड है, विद थोड़ा ऑपरेशनल एरिया जो उत्तराखंड और हिमाचल का है, तो उसके साथ कांटेक्ट के लिहाज से डिफेंस रिक्वायरमेंट्स का भी का भी काफी इनपुट्स आ सकते हैं। अगली बात, यूपी एक बड़ा स्टेट है और मैक्सिमम वेटरन्स या एक्स सर्विसमैन यूपी में रहते हैं।
जी
ये जो एक बेस है आपको मदद देने के लिए इंडस्ट्री में और आपको एक्सपर्टीज देने के लिए इंडस्ट्रियल के रिक्वायरमेंट्स में, ये एक बहुत फायदादार है। ऑफ कोर्स यूपी जो एक बड़ा स्टेट है उसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और जो बाकी कोरिलेटेड होता है, जब एक बड़ी कंपनी आती है उसके साथ एम एस एम ईज और जो बाकी छोटे मोटे कंपनीज है, ऑटोमेटिकली उसके अंदर फायदा बहुत आएगा।
बिल्कुल मेजर साहब, जो आ, सेना के लिहाज से, सेना की जरूरतों के हिसाब से आधुनिक उपकरण और छोटे हथियार भी Uttar Pradesh में बनाए जाएंगे, तो कहीं ना कहीं प्रदेश के लोगों को रोजगार भी मिलेगा। हर्ष जी।
उसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि जहां पर इंडस्ट्रीज आएंगी उधर रोजगार आएगा। और अभी जहां तक मेरे को खबर है जो अलीगढ़ कॉरिडोर है वो फुली बुक हो गया है। अब जो बाकी जो दो इलाके हैं वहां पे चल रहा है। मेरे ख्याल कल कहीं न्यूज थी कि ब्रह्मोस को कहीं लखनऊ में लैंड दिया है, मैंने कहीं मेरे ख्याल पोस्टर या कोई देखा था, कंफर्म है नहीं। तो ये जो चल रहा है तो ऑटोमेटिकली जहां पर इंडस्ट्री आएगी आपको शुरू से कंस्ट्रक्ट करनी है, दीवार से लेके खुदाई करके सब कंस्ट्रक्शन है, उसके लिए लेबर लोकल होगा। जो आप हायर करोगे कुछ अमाउंट अनस्किल्ड होगा, कुछ अमाउंट स्किल्ड होगा। जो अनस्किल्ड होगा ऑटोमेटिकली लोकल होगा, तो फायदा उधर होगा। हाँ, अगर I T I और बाकी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन थोड़े स्मार्ट हो जाए और उनके इलाके के इंडस्ट्री का रिक्वायरमेंट देख के वैसे अपनी स्किल ट्रेनिंग को कन्वर्ट करें तो फायदा उन्हीं के लोगों को होगा। तो ये तो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए लोकल इंडस्ट्री और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के बीच में।
ठीक है मेजर साहब, आपके पास लौटेंगे। हमारे साथ एस एन सिंह है, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता। सिंह साहब, क्या आपको लगता है जो डिफेंस एक्सपो आयोजित किया गया था, ग्रैंड सेरेमनी Uttar Pradesh में थी, तमाम कंपनियों से एम ओ you sign हुए थे, अब कितना जमीन पर उतरी है वो सारी चीजें, ये प्रदेश की जनता और देश की जनता जानना चाहती है। सिंह साहब।
देखिए, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद कि आज के दिन आप ऐसे विषय पे चर्चा रखे, बहुत ही अच्छी बात है। जो भारत सरकार का सपना है आत्मनिर्भर
निर्भर भारत की तरफ बढ़ता कदम, आज उसमें एक कदम और हम आगे बढ़ गए। हमारी सरकार, हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं, हमारा नारा है make in India made for the world, और इसी उद्देश्य को लेके लगातार बैठकें चल रही हैं और आज भी बैठक हुई। आपका सवाल था, ग्यारह हजार करोड़ के निवेश की चर्चा हुई थी जब पिछली जो एक्सपो चल रहा था, और लक्ष्य रखा गया था दो हज़ार छब्बीस तक का। आपको सुन के इतनी खुशी होगी, प्रदेश की जनता को, देश की जनता को सुन के इतनी खुशी होगी कि लगभग दस हजार करोड़ के एम ओ यू तो साइन हो गए अभी तक।
हम्म
लक्ष्य कब तक रखा गया था? दो हज़ार छब्बीस का, ग्यारह हजार करोड़ का, और दस हजार करोड़ के एम ओ you sign हो गए। जो छह नोट बनाए गए हैं हमारे, अलीगढ़, कानपुर, लखनऊ, आगरा, झांसी, चित्रकूट। अभी डिफेंस एक्सपर्ट साहब टेक्निकली बहुत ही अच्छे चीजों को समझाए कि बड़ी उपजाऊ जमीन है Uttar Pradesh की, यहाँ हर तरह के एक्सपर्ट लोग हैं और बहुत ही सुविधा रहेगा। लगभग ढाई लाख रोजगार सृजित होंगे, ऐसा माना जा रहा है। तो आप देखेंगे कि आज प्रदेश और देश के लिए कितनी खुशी की बात है कि इसके माध्यम से रोजगार भी मिलेगा और छोटे-छोटे उत्पाद जो हम जिसके लिए विदेशों पे निर्भर रहते थे, आज देश में ही निर्मित कर लेंगे। तो मैं मानता हूं कि हम लोगों के लिए, प्रदेश की जनता के लिए, देश की जनता के लिए बहुत ही खुशी का विषय है कि ड्रोन, लड़ाकू विमान, बुलेट प्रूफ जैकेट, हेलीकॉप्टर, तोप और उसके गोले, तमाम ऐसी चीजें बना लेंगे। और साहब एक बात और कह रहे थे, कल के अखबारों में था, और आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने एक दो दिन पहले ही हस्ताक्षर किया और Uttar Pradesh सरकार के द्वारा डी आर डी ओ को फ्री में जमीन दी गई है ब्रह्मोस के लिए लखनऊ में।
हम्म
तो ये बहुत ही सुंदर विषय है, सब लोग इस सब लोगों को इसका स्वागत करना चाहिए।
हम्म
इससे रोजगार भी उत्पन्न होगा, आत्मनिर्भरता बढ़ेगी।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है सिंह साहब, हम आपके पास लौटेंगे।
और
हमारे साथ मनोज यादव हैं। मनोज जी, अब तो समाजवादी पार्टी को भी खुशी होनी चाहिए। Uttar Pradesh में जब रोजगार आएगा, Uttar Pradesh में जब ब्रह्मोस जैसी मिसाइलें बनेंगी, Uttar Pradesh में जब ऐसे उपकरण बनेंगे जिससे हमारे देश की सेना मजबूत होगी, जिससे देश की ताकत बढ़ेगी, जिससे हमारे देश को पूरी दुनिया में एक अलग पहचान मिलेगी, अब तो समाजवादी पार्टी को खुश होना चाहिए। मनोज जी।
देखिए संजीव जी, जितनी बातें आपने कही, जितनी बातें मेजर साहब ने कही, जितनी बातें बीजेपी के प्रवक्ता ने कही, सब फ्यूचर टेंस में है। और अगर डबल इंजन की बुलेट ट्रेन, ट्रेन की सरकार फ्यूचर टेंस में बात करेगी तो समाजवादी पार्टी उसको एक्सपोज करेगी। अच्छा बताइए, दो हज़ार चौदह से अब तक सरकार किसकी है सेंट्रल में? बीजेपी की। सत्रह से लगा के अब तक सरकार किसकी है? बीजेपी की। बात कब हो रही है? दो हज़ार बाईस की बेला पे। और कब? जब चुनाव आने वाले हैं। और ये दस हजार दस हजार बीस हजार बीस हजार एम ओ you sign होने की बात हो रही, मुझे अच्छा नहीं लगा। ये बहुत छोटा अमाउंट है, भले डिफेंस का है। चार लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए के एम ओ you sign हुए थे लखनऊ में, चार लाख बत्तीस हजार करोड़ के। ये मेरे ख्याल से ये संख्या जो है ये बड़ी मैजिकल संख्या है। लेकिन कुछ प्रकाश डालेंगे हमारे बीजेपी के साथी कि उसमें से बत्तीस हजार करोड़ आया है, एम ओ यू तो साइन हो गया, वो तो साइन हो जाएगा, कागज पे होना है, कागज पे तो सब कुछ गुलाब।
हम्म अच्छा, आवाज नहीं मिल पा रही है। हम चलेंगे मेजर साहब के पास चलेंगे। मेजर साहब, क्या आपको लगता है कि देश की जो सरकारें हैं, क्योंकि जब हम रक्षा उपकरणों की बात करते हैं, जब हम देश की सेना को मजबूती की बात करते हैं, तब ऐसी तमाम खामियां भी आती हैं कि ये और होना चाहिए। आपके हिसाब से और किन चीजों के सुधार की जरूरत है? हालांकि सरकारें अपनी तरफ से तमाम प्रयास कर रही हैं।
बेसिकली अगर कोई देश को सुपर पावर बनना है या विदेश में अगर उसके मिलिट्री को स्टैंडिंग चाहिए तो इंपोर्टेड इक्विपमेंट के साथ कभी नहीं हो सकता। वो इंडिया का स्टेटस था अभी तक। हमारा ज्यादातर डिपेंडेंस था इंपोर्ट्स के ऊपर। और जब जैसे आज देखो आप, रशिया के का, की तरफ से मैक्सिमम इक्विपमेंट है, अगर इंडो रशियन खराब हो जाए तो ऑटोमेटिकली ये प्रॉब्लम होगा कि हमारे पास उनकी तरफ से स्पेयर पार्ट्स नहीं मिलेंगे, मेंटेनेंस के प्रॉब्लम्स होंगे। तो अगर एक देश आत्मनिर्भर होता है और ज्यादातर मैक्सिमम अपना लोकल प्रोडक्शन है, तब आपका डिपेंडेंस कम है और आपका पार बढ़ सकता है। ये एक रात की बात नहीं है, ना कि एक दिन की, ना कि एक सरकार की, ना कि एक टेन्योर की।
जी।
ये जब शुरुआत होती है तो ऑटोमेटिकली टाइम के साथ बढ़ता रहता है। प्रॉब्लम ये था कि पहली सरकारों को इसमें निकलने के लिए हेजिटेशन थी, आसान था इंपोर्ट करो, पर जब आप लोगों ने ये कदम लेना शुरू कर दिया है, अब जो भी सरकार आएगी वो इसी पे पुश करेगी। तो ये जो पहला कदम देना था ये आ गया है। अब हमारे इंपोर्ट्स ड्रॉप हो गए। अगर आप देखो सितंबर में पैंतीस हज़ार करोड़ के ऑर्डर दिए हैं,
जी
उसमें से चौबीस हजार करोड़ लोकल इंडस्ट्री को है।
हम्म
हमेशा ये रिवर्स में होता था। अब ये जो चेंज आ गया, इसको पुश करना जरूरी है। ये इंटर सरकार की या इंटर पार्टी के झगड़े से मेरे को कोई लेना देना नहीं है, बीजेपी, एस पी, कांग्रेस, ये सब से लेना देना, पर मेरे को ये है कि जो भी सरकार हो इसको पुश करे आगे।
बिल्कुल, जब बिल्कुल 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 मेजर साहब, बिल्कुल बिल्कुल मेजर साहब, आपकी आपकी मंशा बिल्कुल साफ है कि दलगत राजनीति से उठकर देश के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन श्वेता जी स्टूडियो से कुछ सवाल करना चाहती हैं हमारे साथी से।
जी
श्वेता जी कंटिन्यू।
जी मेरा मेरा सवाल सपा के प्रवक्ता मनोज यादव जी से है। मनोज यादव जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनोज यादव जी, आपने बताया कि योगी सरकार जो है सभी बातें फ्यूचर टेंस में कर रही है, तो कहीं ना कहीं आप मानते नहीं है कि कम से कम कोशिश तो की गई है? क्या कोशिश के रूप में भी नहीं इसे स्वीकारेंगे आप?
श्वेता जी, समाजवादी पार्टी कोशिश भी करती है और कोशिश करके उसको जमीन पे भी उतार देती है। और सबसे बड़ी बात हमारी सरकार की ये रही कि हम स्पीड में काम करना जानते हैं।
जी
स्पीड तो समझती होगी ये सरकार, चूंकि इसने डबल इंजन की सरकार का जिक्र किया था कि हम डबल इंजन की सरकार हैं, तो डबल इंजन की सरकार का स्पीड होगा ना।
जी
ये बात बेहतर तरीके से आप भी समझती हैं, मैं भी समझता हूँ और इस पैनल में बैठे सभी लोग समझते हैं।
नहीं मनोज यादव जी, सपा ने ऐसा क्या किया आप बताइए ना।
अगर जब
ऐसा ऐसे ऐसी क्या इससे पहले ऐसी कोई कोशिश की गई सपा की ओर से?
देखिए, समाजवादी पार्टी Uttar Pradesh की राजनीतिक दल के रूप में काम किया, तेईस महीने में एक्सप्रेस वे बनता है, दो साल के अंदर मेट्रो चलना शुरू हो जाती है, मतलब जीरो से लेके जीरो पे काम शुरू करते हैं और उस स्पीड से काम कर लेते हैं।
जी जी
तमाम सारे हॉस्पिटल्स हम अपने ही उद्घाटन करके, शिलान्यास करके उद्घाटन कर देते हैं।
हम्म
मेरा सिर्फ इतना कहना है, हर फील्ड में काम कल भी हो रहा था, आज भी हो रहा है और आने वाले समय में भी होगा। एच एल का नाम मैं बहुत बचपन से सुनता आ रहा हूं।
चलिए, मानते हैं काम तो हो रहा है ना मनोज जी, मानते हैं काम हो रहा है, योगी सरकार कुछ काम तो कर रही है, मानते हैं नहीं मानते?
नहीं नहीं नहीं, योगी सरकार सिर्फ और सिर्फ इवेंट मैनेजमेंट तमाम तरीके के कर रही है बस। जो जनता के बीच में जब तक आपका काम डिलीवर नहीं होगा तब तक हम उस सरकार को काम के रूप में नहीं मानेंगे। आपने बड़े बड़े वादे कर दिए, पता नहीं कितने कॉरिडोर बनाने की बात कर दी, कहां पे बने बताए ना।
बी जे पी के प्रवक्ता एस एन सिंह जी कुछ कहना चाहते हैं।
सरकार को ये जवाब देना पड़ेगा ना, क्या बनाया है सरकार ने।
जी एस एन सिंह जी जवाब दीजिए।
देखिए श्वेता जी, श्वेता जी आप सवाल किससे कर रही हैं?
जी
वो तो कुछ भी मानने के लिए तैयार नहीं रहेंगे।
नहीं, आप जवाब दीजिए ना, हम सवाल नहीं, हम जवाब आप ही ने देना है।
वो तो वो, वो तो वो तो सुन लीजिए, मैं तो दे रहा हूँ।
जी हाँ,
मनोज जी,
मनोज जी तो ये भी नहीं मान
आप दीजिए, जवाब दीजिए।
मनोज जी, मनोज जी, एस एन Singh ji, S N
रहे थे कि जो वैक्सीन बनी है
सवाल करना
Singh ji.
वो कहते थे वो भारतीय जनता पार्टी बनाई है।
हमारा काम है, जवाब देना आपका काम है। जी
अब अब मनोज जी को जवाब दे दूं। देखिए, विगत सात वर्षों में भारत का रक्षा निर्यात कितना हो गया?
हम्म
जी
तीन सौ चौंतीस परसेंट, सौ दो सौ परसेंट नहीं, तीन सौ चौंतीस परसेंट तक रक्षा निर्यात बढ़ गया। और हम एक भी देश को रक्षा उपकरण निर्यात नहीं करते थे। मनोज जी के जानकारी के लिए बता दें कि आज हम पचहत्तर देशों को सैन्य उपकरण भेज रहे हैं।
जी
अरे मैं कह रहा हूं, जो राजनीति समाजवादी पार्टी करती है, क्षेत्रीय राजनीति जो करती है, इस मुद्दे पे तो राजनीति ना करे। हम जो कुछ भी कर रहे हैं वो देश के लिए कर रहे हैं, वो राष्ट्र के लिए कर रहे हैं।
लेकिन एस एन सिंह जी, लेकिन एस एन सिंह जी, जितने एम ओ यूज आपकी सरकार ने उद्योगपतियों से साइन किए, वो कितने जमीन पर उतरे हैं, ये तो आपको बताना चाहिए जनता को।
पहली बात
ये सवाल तो बनता है।
देखिए, ग्यारह हजार करोड़ का निवेश प्रस्तावित हुआ, दस हजार करोड़ का एम ओ you sign हो गया। अलीगढ़ में देखे होंगे, एक महीने पहले प्रधानमंत्री जी ने शिलान्यास किया, इसी महीने में झांसी में शिलान्यास होने जा रहा है।
एस एन जी समा जी जी लेकिन सवाल तो सवाल तो एस एन आपको रोकना चाहिए।
कंपनियों ने कह दिया, डी आर डी ओ ने कह दिया, जमीन मिल गई। आप एक चीज देखिए संजीव जी, कोई भी काम जब हम शुरू करते हैं तो उसमें वक्त तो लगता है ना।
जी जी लेकिन चुनाव के समय क्यों, चुनाव के समय ही क्यों एस एन सिंह जी, ये तो सवाल बनता है कि अब चुनाव होने वाले हैं यूपी में, अब आप जी
भाई इसके पहले इनकी सरकार नहीं, ये चुनाव के समय से नहीं था, ये चुनाव के समय नहीं था। आ, आप देखी होंगी दो हज़ार बीस में ही पहला डिफेंस एक्सपो एक्सपो हुआ था, तो ये चुनाव के समय नहीं है।
जी।
देखिए, हम केवल एक परिवार के लिए कार्य नहीं करते हैं कि जब उस परिवार को होगा तभी लगेगा कि काम हो रहा है। अरे भाई, हम तो जनता के लिए काम कर रहे हैं, हम देश के लिए काम कर रहे हैं,
मैं चाहता हूँ।
हम किसी एक परिवार के लिए कार्य कार्य नहीं कर रहे हैं।
लेकिन लेकिन मनोज जी मनोज जी की पार्टी कहती है एस एन सिंह जी कि आप इन्हीं इन्हीं के कामों को आगे बढ़ा रहे हैं, इन्हीं के जो, जो शिलान्यास हुए वो आपको पूरा कर रहे हैं।
पहली बात। दूसरी इनसे सुन लीजिए, आज डबल इंजन की सरकार है। सुनिए संजीव जी, अगर डबल इंजन की सरकार है तभी हम अर्थव्यवस्था में Uttar Pradesh किस स्थान पे आ गया? समाजवादी पार्टी की सरकार में दूसरे स्थान पे क्यों नहीं आया? क्या ये भी रिपोर्ट खराब है? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हम किस स्थान पे आ गए? समाजवादी पार्टी की सरकार अगर बहुत काम कर रही थी तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में क्यों नहीं आ रही थी? यहाँ निवेश क्यों नहीं हो रहा था?
चलिए मनोज यादव जी भी कुछ कहना चाहते हैं, उनके भी सुन लेते हैं। जी मनोज जी क्या कहेंगे?
क्योंकि यहाँ अपराध बढ़ा हुआ था, और जब अपराध बढ़ा रहेगा तो निवेशक उस प्रदेश में नहीं आएंगे।
देखिए, मेरे ख्याल से बीजेपी के लोग एक शब्द, दो शब्द और इस तरह की तमाम सारी बातें गढ़ के डिबेट को विषयांतर करके
लेकिन मैं कह रहा हूं मनोज भाई को ऐसे विषयों पे राजनीति नहीं करनी चाहिए, ऐसे विषयों का
जी एस एन जी
दूसरी चीज पे लाना
स्वागत
हम रोकना चाहेंगे
चाहते
करना चाहिए, क्योंकि प्रदेश की जनता आप देखेगी ऐसे विषयों पर भी राजनीति हो रही है।
आपको, एस एन सिंह जी रोकना चाहेंगे। अब मनोज यादव जी कुछ कहना चाहते हैं जी, उनकी सुन लेते हैं।
हैं। मैं ये बात पूछता हूं बीजेपी के लोगों से कि आप जो बातें कह रहे हैं, चलो ठीक है, ये वाला एम ओ भी साइन हुआ है, अभी शिलान्यास हुआ है, वो चार लाख बत्तीस हजार करोड़ वाला तो पहले साइन हुआ था ना, उस पे कितना उतरा ये बताओ।
अरे मैं तो बता रहा हूं कि सर निर्यात तीन सौ चौंतीस परसेंट बढ़ गया दो हज़ार चौदह से।
और कितनी आसानी से आपने कह दिया कि पचहत्तर जिलों को, पचहत्तर देशों को हम रक्षा के तमाम चीजें भेज रहे हैं।
ठीक है ठीक है
ये हमारे
सर
ठीक है, हमारे साथ
मेजर साहब
कहीं भी आप ही लेके लिख लीजिए ना सर,
मेजर साहब मौजूद है, एस एन सिंह साहब,
देशों
गूगल में जाके देख लीजिए ना मनोज भाई।
एस एन सिंह साहब, मनोज भाई,
हम
आना पड़ेगा।
मनोज भाई, मेजर साहब, मनोज भाई ठीक है ठीक है।
हमने जो है हम पचहत्तर देशों को अपना रक्षा उत्पाद बेच रहे हैं मनोज भाई, आप गूगल में देख सकते हैं अगर मैं गलत बेच रहा हूँ बोल रहा हूँ तो।
मेजर साहब, मेजर साहब, क्या आपको लगता है कि देश की जो नामचीन डिफेंस कंपनियां आज राजधानी लखनऊ में आई, अब Uttar Pradesh में डिफेंस कॉरिडोर बनाने का जो काम है उसमें तेजी आएगी?
एक लाइन मुझे, एक लाइन, सिर्फ एक लाइन संजीव जी। जब राफेल आया हिंदुस्तान तो उस राफेल को मेंटेन करके बनाने की जिम्मेदारी किसको दी गई?
चलिए
अनिल अंबानी को। जो साइकिल नहीं बनाता है उसको राफेल बनाने की जिम्मेदारी दी गई। यही इस सरकार का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, सबसे बड़ा
देखिए गांव में
देखिए,
प्रॉब्लम है।
कहावत है मनोज भाई, गांव में कहावत है, जो बुआ काम नहीं करती है वो वो दूसरे घर जाके केवल झगड़ा लगाती है।
आप आपकी बात पे हंस रहे हैं। देखिए मेजर साहब, मनोज भाई, आप हमेशा, आप लोग हमेशा राजनीति की बात करते हैं, देश की बात कब करेंगे, देश की मजबूती की बात कब करेंगे?
वही आप पे लागू होता है, आपको कुछ काम करना नहीं है और देश के लिए अगर कोई काम हो रहा है तो उसका भी
मेजर साहब के पास चलते हैं।
क्या अनिल अंबानी क्या बनाते हैं?
स्वागत नहीं करना है। अरे मैं मैं कह रहा हूँ मनोज भाई, आप जो है आप स्वच्छ और साफ राजनीति करिए ना, अगर हम कुछ खराब कर रहे हैं तो उसका विरोध करिए, लेकिन मैं वही तो बता रहा हूँ तीन सौ चौंतीस परसेंट जो है,
हजारों करोड़ के घाटे में है, वो क्या बनाते हैं? किस तरह करें? रिन साबुन लेके करें या डिटर्जेंट पाउडर लेके करें? आपके पास वॉशिंग मशीन है ना, हमारे यहाँ वॉशिंग मशीन नहीं है।
देखिए आपके यहाँ इसलिए वॉशिंग मशीन नहीं है कि सब कुछ सेप्टिक
हाँ, आपके
सिंह साहब,
के इर्द गिर्द था,
यहाँ होगी।
सिंह साहब, मनोज जी, मनोज जी, मनोज जी ठीक है, ठीक है, ठीक है मनोज जी, आपके पास लौटेंगे, लौटेंगे, मेरे पास वक्त कम है, मेरे पास
प्रदेश में तो और कुछ हुआ नहीं। और जिस लीजिए, जिस आगरा एक्सप्रेसवे की आप बात कर रहे हैं, लखनऊ आगरा, उसका सत्तर परसेंट काम करके छोड़ के चले गए थे, उसमें हजारों करोड़ रुपए का घोटाला हुआ था मनोज भाई, उसकी हाइट एक मीटर छोटी कर दी गई थी मनोज भाई।
मनोज जी, मनोज जी ये गलत बात है, मनोज जी ये गलत बात है, दूसरे लोगों को मौका दो भाई।
अरे ये
आज
एस एन सिंह जी,
बीजेपी को आप समझाइए।
चर्चा इस विषय पे हो रही है, आप आज चर्चा इस विषय पे हो रही है मनोज भाई, उसमें तो हजारों करोड़ का घोटाला हुआ, उसकी तो हाइट छोटी करके छोड़ गए।
हम्म किसमें? राफेल में? अरे वाह, तालियां बजाओ, देखो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि राफेल में हजारों करोड़ का घोटाला हुआ।
आना आप हाँ, आपके यहाँ जो लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे का, मनोज जी लिख लीजिए, कान में सुन लीजिए, आगरा एक्सप्रेसवे जो आप लखनऊ में बनाए थे उसमें
बीजेपी के लिए क्लैपिंग क्लैपिंग। राफेल की जांच नहीं करा सकती, जांच रोक सकती, वो हमें आईना ना दिखाएं, हमें आईना आपका नहीं देखना है, जांच नहीं कराते हो, देख लो
देखिए जांच तो हो रही है मनोज जी। अभी आपके मुख्यमंत्री जी के आपके
मनोज भाई
प्रधान
मुख्यमंत्री जी के बहुत खास आदमी के ऊपर जांच चली और
ठीक है, एस एन सिंह जी,
इनके क्या बोलते
मेजर
दोषी भी पाए
हैं।
साहब, मेजर साहब, मेजर साहब, क्या आपको लगता है कि देश की नामचीन कंपनियां राजधानी लखनऊ में आज इकट्ठा थीं और कहीं ना कहीं सरकार ने पूरे उनके रास्ते जो व्यापार के हैं उनको सुगम बनाने की कोशिश की है, अब पूरी तरीके से तेजी आएगी इस काम में जो डिफेंस कॉरिडोर Uttar Pradesh में बनना है, क्या लगता है आपको?
गए गायत्री जी, जांच तो चल रही है मनोज जी।
दो दो डिफेंस कॉरिडोर बन रहे हैं, एक यूपी में बन रहा है, एक तमिलनाडु में बन रहा है। जहां तक डिफेंस की कंपनियां आजकल, क्योंकि सरकार की पॉलिसी चेंज हुई और आत्मनिर्भर पे आई है, ऑटोमेटिकली कंपनीज को ऑटो इंटरेस्ट है कि हम डिफेंस कॉरिडोर्स में बने, क्योंकि उनको वहां पे फायदा मिलता है लैंड का और बाकी सर्विसेज का, प्लस कम्युनिकेशन और बाकी रिक्वायरमेंट्स का काफी फायदा है। तो जैसे ये एक्सपेंशन होगा आप देखोगे अब धीरे धीरे करके, क्योंकि कंपनियों ने जिन्होंने पेमेंट किया इनिशियली, अब एक्सपेंशन है, कंस्ट्रक्शन होना है, प्लानिंग होना है, इन्वेस्टमेंट होना है, तो ये चीजें थोड़ा टाइम लगती है, पर एक बार शुरू हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली पकड़ेगा। और ये है क्योंकि कंपनियों का इन्वेस्टमेंट इसलिए इधर आ रहा है बेसिकली क्योंकि इनको यहाँ पे सुविधाएं मिल रही हैं। और एक छोटी सी बात जो बीच में झगड़े में चल रही थी रफाल के बारे में, रफाल का मेंटेनेंस किसी अंबानी वंबानी को नहीं दिया है। रफाल का मेंटेनेंस इंडियन एयरफोर्स का है अलॉन्ग विद फ्रांस। उनको सिर्फ एक कहीं उनका वो कोई कॉन्ट्रैक्ट था, वो बेसिकली कोई पार्ट प्रोडक्शन का था, जो ये पार्ट ऑफ the contract होता है जिसके अंदर उनको यहाँ इंडिया में इन्वेस्ट करना है। उनके पास कोई मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट इंडियन एयरफोर्स और और दसॉल्ट जो मैन्युफैक्चर है रफाल का वो कर रहे हैं। तो मैं ये क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, गलत खबर नहीं आनी चाहिए।
ठीक है मेजर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मनोज भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एस एन सिंह साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब पूरी तरीके से देश की नामचीन डिफेंस कंपनियां Uttar Pradesh में जो डिफेंस कॉरिडोर है उसको बनाने में तेजी लाएंगी। हालांकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बिल्कुल साफ कर दिया कि उद्यमों और निवेशकों को Uttar Pradesh में किसी तरीके की दिक्कत नहीं आने दी जाएगी। आगे की बात श्वेता जी कंटिन्यू करेंगी।
बिल्कुल संजीव कपासिया जी, तमाम चर्चा के लिए, तमाम अपने जो गेस्ट के साथ बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
श्वेता जी।
तो आपने देखा कि डिफेंस एक्सपो जो है वो लखनऊ में हुआ है।
कई सारे एम ओ यूज़ भी साइन किए गए हैं और अब लग रहा है कि जिस तरह से यूपी डिफेंस में अपने जो इन्वेस्टर्स हैं उनको अट्रैक्ट करने में यहाँ पर लग रहा है कि एक अच्छा इनिशिएटिव जो है वो यूपी यूपी सरकार की तरफ से लिया गया है और यूपी जो है अब आने वाले दिनों में एक डिफेंस हब बनता हुआ नजर आएगा। हमारे साथ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।